Hello friends, मैं हूँ आपकी दोस्त चंचल और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, टाइटल से ही पता चल गया होगा कि आज हम क्या बनाने वाले हैं। जी हाँ, आज हम बनाने वाले हैं बीटरूट यानी चुकंदर से बने पराठे और मज़ेदार पूरी और साथ ही एक सिंपल सी चटनी की रेसिपी। फ्रेंड्स, पराठे, पूरियाँ हम कई प्रकार के खाते हैं, पर बीटरूट से बनी ऐसी पूरी और पराठे शायद ही आपने कभी खाई होगी या बनाई होगी। तो चलिए अब इस रेसिपी को फॉलो करके आप आराम से बहुत ही अच्छे से पराठे और पूरियाँ बना सकते हैं। फ्रेंड्स, बच्चे या कभी-कभी हम भी बीटरूट खाना पसंद नहीं करते, तो क्यों ना हम कुछ अलग तरीके से बना के खाएँ जिससे कि बीटरूट हमारे शरीर को बीटरूट में होने वाले पोषक तत्व भी मिलेंगे और हम खाना भी पसंद करेंगे, है ना। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेसिपी पसंद आए तो लाइक comment करना ना भूलें, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके साथ ऐसी ही नई नई रेसिपी शेयर कर सकूँ।
Audio Jungle.
तो चलिए रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ लिया है दो कटोरी आटा गेहूं का। एक बीटरूट में पूरा इसमें ग्रेट करके डालने वाली हूँ, इसलिए मैंने ये दो कटोरी आटा लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो चम्मच कुकिंग ऑयल। साथ ही इसमें ऐड करूँगी मैं एक चम्मच नमक, साथ ही साथ आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी चार चम्मच दही। दही से इसमें बहुत अच्छी टेस्ट आती है पराठे में या हो या पूरियाँ हो, ज़रूर ऐड कीजिएगा। चलिए इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तरीके से ऑयल आटे में पूरा मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक छोटा बीटरूट जो मैंने ग्रेट कर लिया था। आप मिक्सी में भी पीस सकते हो। अब हमें इसका एक आटा बना लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हम एक डो तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरीके से डो तैयार कर लिया है। और अब इसे एक बार और ऑयल से ऑयल लगा के इसका फिर से एक बार थोड़ा सॉफ्ट कर लेंगे। बहुत हार्ड और बहुत सॉफ्ट नहीं बनाना है, रोटी से थोड़ा हार्ड होना चाहिए।
इस तरीके से आटा हमारा रेडी है। इसके साथ एक खाए जाने वाली एक सिंपल सी चटनी भी हम अब आगे बनाएँगे। चलिए, यहाँ मैंने एक कटोरी दही लिया है, इसको मैंने फेंट लिया। इस पराठे के साथ, पूरी के साथ ये चटनी बहुत मज़ेदार लगती है फ्रेंड्स। इसमें मैंने मूंगफली का पीनट पेस्ट जो होता है, वो ऐड किया है, दो चम्मच। और अब इसे मिक्स कर लेते हैं। इसको हम एक तड़का लगाएँगे। आधा छोटी चम्मच नमक डाल के फिर एक बार मिक्स कर लेंगे और अब इसको तड़का लगा देंगे। मैंने इसके लिए लिया है यहाँ चम्मच ऑयल, कड़ी पत्ता, हरी मिर्च और राई। और अब इसमें हम ये दही डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमें इसे ज़्यादा देर नहीं पकाना है, सिर्फ गर्म ही करना है ताकि दही हमारी फट ना जाए। चलिए अब हम पराठे की तरफ बढ़ते हैं। इस तरीके से मैं पराठे बेल रही हूँ। अपने साइज़ के अनुसार एक बॉल लेके इस तरीके से पराठा बेल लीजिए और पैन पे घी या तेल लगा के सेक लीजिए। इस तरीके से देख सकते हो आप कितना कलरफुल लग रहा है। खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, ज़रूर बनाइएगा। देखिए हमारा पराठा बिल्कुल रेडी है। साथ ही हम पूरी भी बनाने वाले हैं। चलिए हमारा पराठा ऑलमोस्ट रेडी है। ये बाइट तो गया पेट में। चलिए अब पूरी बनाते हैं। इस तरीके से एक रोटी बेल लेनी है, जैसे हम पूरी बनाते हैं नॉर्मली। बहुत पतली और बहुत मोटी नहीं बेलनी है, मीडियम साइज़ की, ताकि पूरी हमारी क्रिस्पी और सॉफ्ट भी रहे। और एक कटोरी की सहायता से कट कर लेना है। चलिए यहाँ मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था, पूरियों को तल लेते हैं। फ्रेंड्स, पराठों से भी ज़्यादा टेस्टी पूरियाँ लगती है बीटरूट की।
पर अगर हेल्दी खाए, खाना है तो आप पराठे बनाएँ और थोड़ा ऑयली खा सकते हो तो पूरियाँ बनाएँ और इस चटनी के साथ खाएँ। बहुत ही मज़ेदार लगता है। देख सकते हो आप कितनी फूली फूली पूरियाँ रेडी है। मैं आपको फोड़ के भी दिखा रही हूँ, देख सकते हैं गर्मा गर्म पूरी रेडी है। फ्रेंड्स, रेसिपी कैसे लगी comment करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, comment कीजिए और share ज़रूर करिएगा ताकि आपके फैमिली और फ्रेंड्स को भी रेसिपी।